गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। इस जीवन में जितने भी जीव प्राणी हैं वो दो काम कर रहे हैं। एक अपने अस्तित्व को बचाना और दूसरा प्रगति के मार्ग पर चलना। दो ही काम कर रहे हैं। सच को देखिए, मरना कोई नहीं चाहता, इसलिए अपने अस्तित्व को बचा रहे हैं। दूसरा कहा, सफलता का रास्ता, प्रगति का रास्ता, उन्नति का रास्ता, सब उस पर चल रहे हैं और उसके लिए मेहनत कर रहे हैं। हर जीव, हर जीव सफलता की तरफ चल रहा है। पहला मैंने कहा अपने अस्तित्व को बचाना। अस्तित्व को बचाने के लिए रोटी, जल और वायु, तीन चीज चाहिए। उसके लिए प्रयासरत है, हर कोई उसके लिए प्रयासरत है। दूसरा सफलता। बस भ्रांति यहीं पर आकर के हुई है। क्या भ्रांति हुई है? पहला तो मैंने कहा अस्तित्व को बचाना। अब अस्तित्व को बचाना नहीं है, भोग भोगना रह गया है। आदमी चटोरा हो गया है, आदमी स्वार्थी हो गया है। उसके कारण वो केवल अपने अस्तित्व को बचाने तक सीमित नहीं है। मैंने पिछले प्रवचन में आप लोगों को कहा था कि भारतीय स्तर का औसत जीवन अगर व्यक्ति जिए तो वो सबको अधिकार है, सबको अधिकार है। और अधिकार से मतलब क्या हुआ? ना वो गरीब रहे और ना वो रईस रहे। गरीब रहेगा तो हीनता का भाव आएगा, रईस बनेगा तो अहंकार का भाव आएगा। इसलिए दोनों में निर्लिप्त होकर के अपने जीवन को जिए तो बात बनती है, तो बात बनती है। अब मैं फिर से कह रहा हूं, अभी आपको स्पष्ट करूंगा। इस दुनिया में तीन तरह के मार्ग हैं, तीन तरह के मार्ग। गांव में, खेतों में जाने के लिए पगडंडियों से जाना पड़ता है, पगडंडियों से जाना पड़ता है। परंतु खेत से, खेत में बैलगाड़ी ले जाने के लिए बैलगाड़ी के रास्तों का इस्तेमाल करना पड़ता है और एक शहर से दूसरे शहर में जाकर जाने के लिए सड़कों का इस्तेमाल करना पड़ता है। मैं फिर से कहता हूं, पगडंडियां छोटी होती हैं, शॉर्टकट होती हैं। आदमी अपनी मंजिल पर पहुंचने के लिए छोटे रास्ते बना लेता है। कई बार तो पगडंडियां खेत की मेड़ नहीं, खेत के बीच से निकलती हैं। पब्लिक है, निकलना शुरू कर देती है और जबरदस्ती निकलती है, उसके कारण वो खेत के बीच को चीर करके बाहर निकल जाती है। बैलगाड़ी निकल नहीं निकल सकती। बैलगाड़ियों को प्लेन रास्ता चाहिए, प्लेन रास्ता चाहिए। पगडंडियां तो ऊंची नीची ऊपर खाबड़ में भी चल जाती हैं, परंतु बैलगाड़ी नहीं चलती। उसे प्लेन रास्ता चाहिए, इसलिए वो रास्ते थोड़ा घुमावदार होते हैं, घूम करके जाना पड़ता है। रास्ते कच्चे होते हैं, उनमें धूल मिट्टी रेत भरे हुए होते हैं और घूम करके अपनी मंजिल तक लेकर के पहुंचाते हैं। तीसरे जो रास्ते होते हैं वो उससे भी ज्यादा घुमावदार हो सकते हैं, परंतु अंतर ये होता है कि वो पक्के होते हैं और पक्के के साथ साथ सरकार उसके ऊपर रोशनी की व्यवस्था भी करती है। जो पगडंडियां हैं उन पर चलने के लिए सूरज के प्रकाश में चलना पड़ता है। रात्रि के प्रकाश में चलते हैं तो कीड़े कांटे का डर रहता है। परंतु जो बैलगाड़ी के रास्ते हैं उनमें भी दिन छिपने के बाद चलने में जंगली जानवरों का खतरा बना रहता है।
जो पक्के रास्ते होते हैं, उन पर रात दिन व्यक्ति चलते रहते हैं और जैसा रात में होता है वैसा ही वो रास्ते दिन में भी होते हैं। ना तो उनमें ये खतरा होता है कि कहीं पर खड्डा आएगा, ये कोई खतरा नहीं होता है, और ना ये डर होता है कि कोई कीड़ा कांटा या जंगली जानवर आएगा। उन पर रात दिन पब्लिक चलती रहती है, इसलिए वो पक्के रास्ते होते हैं। बात को आगे बढ़ाते हुए अब मैं जीवन के पथ के बारे में आपसे बात करना चाहूंगा और जीवन के पथ पर बात करने के लिए ये कहूंगा, जीवन सुंदर एक उपवन के रूप में है। कैसा सुंदर उपवन के रूप में है? जैसे इस दुनिया के अंदर कटीली झाड़ियां भी उगती हैं तो इस दुनिया में फूल भी उगते हैं। कटीली झाड़ियों की बाड़ लगा करके शत्रुओं को रोका जाता है, परंतु खूबसूरत फूलों को सजा करके उनका गुलदस्ता भी बनाया जाता है, गुलदस्ता भी सजाया जाता है। ठीक इसी तरह से जीवन को सजाने के लिए प्रकृति ने हमें गुण दिए हैं जिससे हमारी शोभा बढ़ती है। विविध रंग वाले फूल सजोए जाते हैं। यदि सभी एक जैसे हों तो विविधता जन्य जो आकर्षण है वो संसार में नहीं रह जाएगा। जान लेना, सूरज हमको प्रकाश और ताप ही नहीं देता है, उसके अंदर सात रंग भी छुपे रहते हैं। उन सात रंगों के कारण अगर सात रंग नहीं होते तो सारी दुनिया में एक ही रंग रह जाता और सब एक रंग की नजर आती, उनमें भेद दिखाई नहीं देता। भेद को पैदा करने के लिए उसने सात रंग बनाए। दुनिया रंग बिरंगी दिखती है, सुंदर दिखती है। सुंदर दिखने के कारण ऐसा प्रतीत होती है कि वो अपने अंदर तरह तरह की विविधताओं के कारण हमारे अंदर वो तरह तरह के गुणों को आकर्षण के रूप में कहिए, लगाव के रूप में कहिए, पैदा करती रहती है और अपनी पहचान को बनाती है।
सृष्टि ने प्राणियों और वनस्पतियों में आकार में तरह तरह की भिन्नता रखी है और इसमें ना केवल सृष्टि का सौंदर्य बढ़ता है, वरन विविधता के साथ रहने पर, उसके बीच में रहने से विशेषताओं से परिचित होकर के ज्ञान की संपदा को बढ़ाने का भी मौका मिलता है। यदि यहाँ सब कुछ एक जैसा होता तो किसी को कुछ सोचने का अवसर नहीं मिलता या किसी से कुछ लेने का अवसर नहीं मिलता। यहाँ फिर किसी में कोई कमी नहीं होती और किसी में देने के लिए कोई उनके पास कुछ होता नहीं। जो लेन देन का क्रम चल रहा है वो लेन देन का क्रम नहीं चलता। हरेक की अपनी अपनी विशेषताएं हैं, उन्हीं विशेषताओं के आधार पर चिकित्सा विज्ञान बना है, भौतिक विज्ञान बना है, रसायन विज्ञान बना है। उन पदार्थ कहिए, केमिकल्स कहिए, खूबियां कहिए, जो भी आप कहे, उनका प्रयोग आदमी करता है, परंतु जब अपने में कमी होती है तो पूर्ति उससे कर लेता है। ज्ञान को चेतना की सर्वोपरि विभूति माना गया है। ये ज्ञान विविधता के सहारे उपलब्ध होता है। भिन्नता की ही उपयोगिता और अनुपयोगिता के अंतर को उकसाती है, अपने अंदर उकसाती है। मैं फिर से कहूंगा, ठीक से समझ लेना, जानकारी प्राप्त करने के लिए अपने अंदर उत्तेजना को पैदा करती है, हमारी चेतना को प्रभावित करती है और प्रभावित होकर के हम फिर उसी अनुसार अपने कर्म को करने लग जाते हैं। इस दुनिया में दुर्जन भी हैं और इस दुनिया में सज्जन भी हैं। ये एक कोटि है, प्रकार है, किस्म है, एक श्रेणी है जिसको बनाया गया है। जान लेना, इसी के सहारे प्रेम और विरोध का सिलसिला चलता है। जो सज्जन हैं उनके साथ प्रेम और जो विरोधी हैं उनके साथ घृणा, ये क्रम चलता रहता है। हिंस पशु और चोर उचक्के, यहां तक उनसे सतर्क रहना पड़ता है। मैंने अभी आपसे कहा था, पगडंडियों की बात कही और जो बात कही बैलगाड़ी की बात कही, उसमें अपने बचाव करने के लिए जब पगडंडी पर व्यक्ति चलता है तो उन सब संभावनाओं के बीच से चलता है कि मैं पगडंडी से गुजर रहा हूं, इस समय मेरे साथ क्या घटना घट सकती है, उस घटना के विरोध के लिए वो उस तरह के साधनों को, जो बचाव के साधन है, उनको लेकर के चलता है। मैंने कहा जब वो बैलगाड़ी से चलता है तो उस समय बैलगाड़ी पर अपने बचाव के साधनों को लेकर के सतर्क रह करके, तत्पर रह करके अपने लिए चलता है और उसको सावधानी बरतनी पड़ती है। इसी को आत्मरक्षा के साधन कहते हैं जो व्यक्ति को जुटाने पड़ते हैं। सतत चलता हुआ आदमी अगर सोच करके देखिए, अपने उस चलने के क्षेत्र में आलसी हो जाए या पेट के भरने में निकम्मा हो जाए, तो सोच करके देखिए उसकी आवश्यकताएं, जो सामयिक आवश्यकताएं हैं, उनकी पूर्ति नहीं होगी। और पूर्ति नहीं होगी तो आलसी होने के कारण, लापरवाह होने के कारण वो उन घटनाओं को जो उसके जीवन में घटती हैं, वो घटनाएं उस परिस्थितियों के अधीन होकर के उसको रौंदती चली जाती हैं, वो उनके नीचे कुचलता हुआ चला जाता है। मैं फिर से कहूंगा, आदमी अगर अपने स्वयं को, अपने अस्तित्व को बचा करके रखना चाहता है, तो अगर आदमी के पास में, अगर आदमी डरपोक है, डरपोक है, तो सच बताओ, डरपोक होने के कारण वो परिस्थितियों का मुकाबला कर सकेगा क्या? मैं फिर से कहता हूं, सारी विविधताएं जितनी भी संसार में देखने को मिलती हैं, उन सब का आधार केवल सूर्य है, सूर्य है। ये सारी विविधताएं जितनी भी हैं वो सूर्य से ही पैदा होती हैं, सूर्य से ही पैदा होती हैं। अब आप जान लीजिए, जन विवेक को जागृत करने का एक ही आधार है, विविधताओं के मध्य सर्वोत्तम का चुनाव, सर्वोत्तम का चुनाव। प्रतियोगिताएं इसलिए होती हैं, प्रतिस्पर्धाएं इसलिए होती हैं कि जीतने के लिए सम्मिलित होने वाले सभी घटक विशेष रूप से अपनी तैयारी करके आए, और इस बहाने से क्या होता है, अपनी योग्यता को बढ़ाने का एक सर्वोत्तम उपाय मिलता है। व्यक्ति विजेता बनता है।
व्यक्ति विजेता बनता है, चुने जाने पर अपने आप को महान समझता है। पहले की अपेक्षा योग्यता कहीं अधिक बढ़ जाती है, इसका लाभ पराजितों को भी मिलता है और जो स्पर्धा में जीत गए उनको भी मिलता है। उनका शौर्य, साहस, पुरुषार्थ जगता है। यदि भिन्नताओं का माहौल ना रहे, प्रतिस्पर्धाएं ना चले, तो व्यक्ति का जीवन नीरस, नीरव, बीच में प्रगति की संभावना जैसे कोई बात नहीं रह जाएगी। इसलिए व्यक्ति के जीवन में विविधताएं छुपी हुई हैं। उसको ऐसी जगह, ऐसी कल्पना करना कठिन नहीं पड़ता जहां दुनिया की अनगढ़ और कुरूप लगने वाली आलस्य, उदासीनता उसकी अपेक्षा अधिक कुछ उसको दिख पड़े। मैं फिर से कहूंगा, जीवन एक ऐसा पथ है जो कटीली झाड़ियां, मैं कहता हूं पगडंडी किसी एक व्यक्ति के चलने से नहीं बनती है, निरंतर उस पर पैदल चलने वालों का सिलसिला चलता रहता है। पर जीवन आपका अपना है। जितनी पगडंडियां हैं वो तो धरती पर बनी हैं, धरती पर बनी हैं। मैं फिर से ये कहता हूं, अपने जीवन की जो पगडंडी है उसको तो अपने आप बनाना पड़ता है, वो पहले से बनी हुई नहीं है। फिर दोबारा से समझिए, सुख के सागर में गोते खाते हुए हर व्यक्ति कभी दुख का तूफान आता है उसमें भयभीत हो जाता है, तो कभी बसंत की सुषमा और मनोहर दृश्य दिखाती है, तो कभी पतझड़ का परिवेश हमारे हृदय को कष्ट देता है। जीवन यात्रा का ये पथ कभी भी सुरम्य घाटियों से होकर के गुजरता है, कभी ऊबड़ खाबड़ दुर्ग्रस्त दुर्गा, दुर्गम रास्तों से होकर के गुजरता है। दुर्गम रास्तों से गुजरते समय कभी-कभी पथ को छोटा करने के लिए यात्री अपने लिए पगडंडियों का इस्तेमाल कर लेते हैं। इनमें से कुछ पगडंडियां तो रास्ते को छोटा कर देती हैं, पर कुछ मात्र भटकाव ही पैदा कर देती हैं। जीवन पथ पर भी पगडंडियां बहुत हैं, बहुत हैं, जो दिखती तो छोटी हैं और ऐसा आभास भी हमें कराती हैं कि वो मार्ग तक पहुंचा देंगी, पर कहीं भी पहुंचना उनके लिए पगडंडियों के माध्यम से संभव नहीं है, क्योंकि पगडंडियों की अपनी कोई मंजिल नहीं होती।
एक जगह तक वो जाती जरूर है, परंतु उनकी कोई मंजिल नहीं होती है। जाने वाले जहां तक जाते हैं वहां तक पगडंडियां जाती हैं, उससे आगे उनकी गति नहीं होती। कहीं दुख के क्षणों में मनुष्य ऐसी भूल कर बैठते हैं जब वे छोटे और सरल रास्तों के लालच में मुख्य मार्ग को छोड़ करके कहीं और की यात्रा पर निकल पड़ते हैं। जीवन का मुख्य मार्ग, जीवन का राजपथ, जीवन का धर्म मार्ग अपने आप निर्धारित करना पड़ता है। सुख आए अथवा दुख आए, इस मार्ग राजमार्ग को छोड़ने की भूल कभी नहीं करनी चाहिए, कभी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अंततः गंतव्य तक पहुंचने का रा, एक ही रास्ता है, उसको राजमार्ग कहते हैं। आप लोगों ने देखा होगा, एक मैंने तीन मार्ग तो आपको बताए, परंतु एक मार्ग और भी है, उस मार्ग को कहते हैं जिस पे से राजा गुजरते हैं, राजा गुजरते हैं। ऐसे मार्ग पर पहरा रहता है सरकार का कि उस मार्ग में कोई किसी तरह की हानि पहुंचाने वाला कोई भी व्यक्ति उसमें घुस ना जाए, जिस पे से राजा होकर के गुजरता है, इसलिए उस मार्ग की सुरक्षा भी करनी पड़ती है। ऐसा मार्ग राजाओं के लिए बनाया गया है, राजाओं के लिए बनाया गया है, क्योंकि अंत अंततः हर किसी को अपने गंतव्य तक पहुंचना होता है। वो राजा और कोई किसी की बात नहीं कर रहा हूं, आत्मा के मार्ग की बात कर रहा हूं, आत्मा के मार्ग की बात कर रहा हूं। जिस रास्ते को आपकी अंतरात्मा स्वीकार करती हो, आत्मा स्वीकार करती हो, तो आत्म परमात्मा उस पर जीव को संरक्षण भी देता है। जिस ज्ञान भक्ति के मार्ग पर हम चलते हैं, उसमें जो हमारी सुरक्षा हमको देता है वो परमात्मा देता है, परमात्मा देता है। देखिए, मैं फिर से कह रहा हूं, तीन मार्ग और मैंने बताए थे। जब व्यक्ति लोभवश, मोहवश, कामवश, क्रोधवश किसी भी अपने वशीभूत होकर के चलता है, तो उसमें बुराइयां आकर के व्यक्ति को छलने का, व्यक्ति को दुख देने का, व्यक्ति को ठगने का काम उसके अंदर होता है। बहुत अच्छे से समझना। यहाँ पाप भी है, पतन भी है, अनीति भी है, परंतु क्यों है? क्योंकि आदमी शीघ्रता से पहुंचना चाहता है, अपने गंतव्य तक शीघ्रता से पहुंचना चाहता है। उसके अंदर धैर्य नहीं है, वो अपने धैर्य को खो करके तुरंत अपनी सफलता को पाना चाहता है, उतने प्रयास को नहीं करना चाहता। हमारी चाहते शीघ्र आते शीघ्र पहुंचने की हो जाएं, तब लालच में लोग धर्म के सदाचार के मार्ग को छोड़ करके अपूर्ण महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति के लिए निकल पड़ते हैं। जरूरत एक बात की है, वो राजपथ, जो राजपथ होते हैं, मैंने अभी आपको बताया, उस पर राजा लोग चलते हैं, तो बताओ उसमें कीचड़ दलदल कहां से आएगी? अगर आएगी तो राज्य कर्मचारियों की ये ड्यूटी है कि उस दलदल को हटाए। उस दलदल को राजा के लिए किसी भी तरह की कोई भी अड़चन उनके सामने पैदा ना हो। धर्म का जो पथ है वो समय साध्य है, कर्तव्यों से परिपूर्ण है, जीवन का राजमार्ग है। उस पर चलते हुए जीवन के उद्देश्य को प्राप्त करना ही हम सबकी जिम्मेदारी है। जिस जीवन को जीने के लिए हम आए हैं, इस जीवन को जीने के लिए नहीं आए हैं, बल्कि उस पूर्णता को प्राप्त करने के लिए आए हैं, जिसको प्राप्त करने के बाद हमें अपनी आत्मा और परमात्मा के दर्शन हो जाएं। मैं फिर से कहूंगा, अभी जो हमें दर्शन होते हैं वो लोभ के, काम के, मोह के, क्रोध के, अहंकार के, ये दर्शन हमें होते हैं और वो हमको प्रभावित करते हैं, और प्रभावित करने के कारण उसी तरह की वृत्तियों के रूप में हमें जोड़ करके रखते हैं। आवश्यकता एक बात की है, विवेक को जागृत करने का की आवश्यकता है। अगर विवेक को जागृत करना चाहते हैं तो उसका एक ही आधार है, विविधताओं के मध्य सर्वोत्तम का चुनाव। विविधताओं के मध्य में सर्वोत्तम का चुनाव। प्रतियोगिताएं मैंने कहा था इसलिए ही होती हैं, प्रतिस्पर्धाएं मैंने बताया इसीलिए ही होती हैं। आदमी उनकी तैयारी करता है, सर्वोत्तम का चुनाव करता है कि मैं उसमें अव्वल दर्जे पर आ जाऊं, जीत जाऊं। मैं कहूंगा, मैंने आपको पिछले दिनों विचारधारा के बारे में आपको बताया था कि विचारधारा ही इस दुनिया की सबसे बड़ी शक्ति है, आत्मिक दुनिया की सबसे बड़ी शक्ति है। जैसे इस दुनिया की बड़ी शक्ति बिजली है, ऐसे ही इस दुनिया की सबसे बड़ी शक्ति का नाम है क्या? विचारशीलता। विचारशीलता। मैं निवेदन पूर्वक आपसे कहना चाहूंगा, जो व्यक्ति जितना विचारशील होगा वो उतना ही भावना से संपन्न भी होगा, भाव से संपन्न होगा। यहाँ मैं कह रहा हूं, व्यक्ति को अपने फलने फूलने के लिए उचित जो समझ है वो मिलती चली जाएगी और सत्य का खोजने का अवसर व्यक्ति को, जीव को मिलता हुआ चला जाएगा। अपने अपने ढंग से प्रयास तो सभी करते हैं, अपने अपने ढंग से प्रयास तो सभी करते हैं, पर उन विवेकशीलों की बात को जान करके देखिए जिनको विजय मिलती है, जो प्रमुखता के साथ, दृढ़ता के साथ अपने मार्ग पर बढ़ते हुए चले जाते हैं। मैं निवेदन पूर्वक कहूंगा, प्रयास इस दुनिया में निरंतर चल रहे हैं। परीक्षणों के माध्यम से अधिक से अधिक श्रेष्ठ जो पाया गया है उसको अपनाए जाने पर जोर दिए जाते रहे हैं। निर्णायक अवसर सभी को मिलते हैं और अपने निर्णय को सभी को मानना पड़ता है। जब मैं कहूंगा, अभी मैंने कहा था कटीली झाड़ियां भी हैं और इस दुनिया में दुर्गम उपवन भी हैं। इस दुनिया में सब कुछ है। अपने अपने ढंग से अपनी अपनी बात कहने का, अपनी बात का प्रस्तुत करने का, सामने रखने का अवसर सभी को है। सत्य की शोध में अधिक से अधिक बुद्धिमान, बुद्धिमत्ता से परिपूर्ण व्यक्ति इस दुनिया में लगे हुए हैं और उस मार्ग को ढूंढ रहे हैं जिस पर चल करके उनको सफलता मिले। भारतीय संस्कृति और परंपरा को इसलिए विश्वबंध और सत्य के अति निकट माना गया है। उसमें मानवीय मौलिक अधिकारों को उपयुक्त आधार प्रदान किया गया है। विचारों की अभिव्यक्ति ऐसी ही मान्यता है जिसको अपने देश में समुचित स्थान सम्मान दिया गया है। यही कारण है कि हम विचारधाराएं, अनेक मान्यताएं और अनेक विचारों के रूप में उनको क्रियाशील कर रहे हैं, जिससे अनेक तरह की परंपराएं समाज में पैदा हो गई हैं। उन विविधताओं में हमारा समाज बढ़ता हुआ या दूसरे शब्दों में कह दूं बिखरता हुआ। मैंने गुलदस्ता आपको कहा था, गुलदस्ता तभी बनता है जब हर तरह के फूल एक साथ आकर के मिलते हैं। विशेषताएं हर मार्ग में हैं, हर मार्ग में हैं, पर जब सब एक साथ आकर के इकट्ठे हो जाते हैं तो उसी से ही एक गुलदस्ता बनता है। परंपराएं, मान्यताएं अनेका अनेक हैं, पर विश्व धर्म एक है। हिंदू धर्म में सम्मिलित होती हुई सभी शक्तियां, कितनी जातियां, उपजातियां, संप्रदाय कितने सारे हैं, पर जब सब आकर के एक जगह पर मिल जाते हैं तो वही हिंदुत्व की पहचान बन जाते हैं। अपनी पहचान अलग रख करके इस विश्व धर्म के प्रयासों में अविच्छिन्न रूप से वो उसका अंग है और हम जुड़े रहते हैं, परंतु अपनी ही परंपरा, अपनी धारा का अलाप जब हम अलापते रहते हैं तो बस हम दकियानूसी बन जाते हैं, प्रथाओं के गुलाम बन जाते हैं और जो विघटन का कारण है उसको अपने प्रयासों में ला करके हम विघटित होते हुए चले जाते हैं। संसार में जब कभी एकता, समता का माहौल बनेगा और सदा शांति बनाए रख सकने वाली व्यवस्था बनेगी तो विचारों की भिन्नता को सहन करने का ही सिद्धांत अपनाया जाएगा। उसके बिना विग्रह चलते बढ़ते रहेंगे। हर कोई अपने पक्ष में प्रतिष्ठा का प्रश्न बन जाएगा और कथन सच्चा बनकर के दूसरे सभी को मान्यता झूठी करार देगा। यहां झूठी मान्यताओं को ठहरने के प्रश्न पर वो अड़ जाएगा। इस आधार पर उठे विवादों का समाधान कभी किसी से संभव नहीं हो सकेगा। आज आप देख भी लीजिए, इतनी समस्याएं आदमी के सामने आकर के खड़ी हो गई हैं। तरह तरह के सुझाव, तरह तरह के साधन, तरह तरह की सुविधाएं, तरह तरह के सहयोग, तरह तरह के जप तप कर्म, ये सब आदमी कर रहा है, परंतु सच को देखिए, सारे काम करने के बावजूद भी व्यक्ति की स्थिति कैसी की कैसी बनी हुई है। अगर विचारों का परिशोधन करना चाहते हो तो उस विवेक को आपको अपने अंदर जगाना पड़ेगा, उस राजमार्ग को आपको मानना पड़ेगा जिस पर चल करके हम अपनी उस पूर्णता तक पहुंच पाए जिसको जान पाने के लिए हमने इस जन्म रूपी आकार को धारण किया है। सही तरीका यह है कि प्रचलित जो मतभेद हैं उनको सुलझाने के लिए कोई निष्पक्ष न्याय अपने अंदर पैदा किया जाए। गायत्री मंत्र में वो सारी प्रेरणाएं सन्निहित हैं जो इस जीवन को जीने के लिए हमको चाहिए। और गायत्री मंत्र विचारधारा के माध्यम से उन्हीं विचारों पर अपनी शक्ति का संप्रेषण करता है और संप्रेषण करके उन शक्तियों को अपने अंदर जागृत करने का प्रयास करता है। सच को देखिए, जब हम उन जब हम उनको जगाते हैं, वो शक्ति हमारे अंदर जगती है और क्रियाशील होती हैं, तो उपयोगिता प्रति प्रगति वो खरी पाई जाती हैं। सच को देखना, वैसे गुण वो हमको देती जाती हैं, उनके गुण हमारे अंदर आते हुए चले जाते हैं और गुण आकर के हमारे गुणों का संवर्धन करते चले जाते हैं। निर्णय किया जाए, निर्णय लिया जाए, अपने आप लिया जाए, अपने आप किया जाए, कौन से मार्ग को अपनाया जाए, किस मार्ग पर अपने आप चला जाए, कि उस मंजिल तक अपने आप को पहुंचाया जाए, उस मंजिल तक अपने आप को पहुंचाया जाए। मानस ऐसा बने तो जो न्यायालय के निर्णय के रूप में सत्य अधिक से अधिक समीप समझ में आए और मान्यता बन जाए, ये काम चलाऊ तरीका है। इसे सत्य शोधन के प्रयत्नों में एक प्रगतिशील कदम माना जाए। उस पर चलते हुए, उस पर चलते हुए ये नहीं कहा जा सकता कि लिया हुआ निर्णय किसी और का था या हमने गलत लिया। सदा सर्वदा के लिए मान्य ऐसा निर्णय लेना चाहिए जो हमारा क्रमिक विकास क्रम से करता हुआ चला जाए। अनादि काल से ये दुनिया चली आ रही है, अनादि काल से दुनिया चली आ रही है, जिनमें हमारे पूर्वज भी हैं, जिनमें हमारे योगी महात्मा सिद्ध पुरुष भी हैं, जिनमें एक से एक बड़े वैज्ञानिक भी हैं। उनके जीवन कर्म को देखा जाए, सोचा जाए, समझा जाए और तब कहीं जाकर के निर्णय लिया जाए। अनंत काल तक ये दुनिया चलती रहेगी। आदिम काल की मान्यताएं भी इस धरती पर रही हैं और मध्यकाल की भी रही हैं। मध्यकाल नहीं रुक पाया, आदिम काल भी नहीं रुक पाया। देखिए, वो सब चला गया। आज हम जिस वर्तमान काल में जी रहे हैं, पिछले हुए बीते हुए को हम अनुपयुक्त समझते हैं और जो अब चल रहा है उसी को हम उपयुक्त ठहराते हैं।
अब मैं कहूंगा अगले दिनों जब हम आगे जाएंगे तो जो आज हम जिस जीवन को जी रहे हैं उसको आगे आने वाली पीढ़ी अनुपयुक्त ठहराएगी और अपने को उपयुक्त ठहराएगी, अपने को उपयुक्त ठहराएगी। पर मैं आपसे पूछता हूं, जिन ऋषि मुनियों ने, संतों ने, महात्माओं ने अपने जीवन को जिया, उनके जीवन को अनुपयुक्त ठहराइए आप। मैं नहीं कह रहा, मैं नहीं कह रहा, मैं तो आपको समझा रहा हूं। अगर आप उन ऋषियों के, महात्माओं के जीवन को अनुपयुक्त ठहराएं तो शायद कहीं अंतरात्मा में जाकर के आपको कहीं पर एक आहट कचोट पैदा होगी, और कैसी होगी, जहां पर आप उनको गलत नहीं, अपने आप को गलत कहना पड़ेगा। ये शोधन है, ये परिशोधन है। किसका परिशोधन है? अपने आप का परिशोधन है, जिसमें परिशोधन करके हम एक चीज को ढूंढते हैं कि सत्य क्या है, किस मार्ग पर हमको चलना चाहिए। आज पूर्ण रूप से सत्य एक पहेली बना हुआ है। उसे प्राप्त करने के लिए मनुष्य को शोध की यात्रा पर अंततः निकलना ही पड़ेगा। ऐसी दशा में उचित यही है कि सिद्धांतों के संबंध में अपने मस्तिष्क को खोल करके रखा जाए और खोल करके रख करके उन मान्यताओं को जो वास्तव में हमारी अंतरात्मा जिनको स्वीकार कर रही है वो सर्वोपरि हैं, वो सर्वोपरि हैं, और उनको सही मान्यताएं ठहराई जाएं, उनमें उपयोगिता और यथार्थता के अंश को ढूंढा जाए, ढूंढा जाए, और साथ ही ये भी माना जाए कि अपनी विचार पद्धति में कहाँ चूक हो रही है और कहाँ चूक हो सकती है। हमें क्या करना चाहिए, उन भ्रांतियों का को भी ढूंढना चाहिए जिसका पुट, उन भ्रांतियों का पुट जो हमारे विचारों के ऊपर चढ़ा हुआ है। इस प्रकार खुला मानस रखने के उपरांत ये मानकर चला जाए कि हम सभी सत्य की शोध में अपने जीवन को लक्ष्य बना करके चलते हुए चले जा रहे हैं। हम उस सत्य मार्ग के पथिक हैं। आज भी किसी की मान्यता अंतिम निर्णय पर नहीं है। जो आज भी हमने या दूसरों ने सोचा है, माना है, उसमें कल कोई असाधारण परिवर्तन करना पड़ेगा और पड़ सकता है। अपनी अपेक्षा दूसरों की सत्य के अधिक निकट हो होना अपने आप को जाना पड़ता है। नैतिक नियमों के बारे में सभी को स्थिरमती होना चाहिए। एकता, समता, सुचिता, सहकारिता जैसे सिद्धांतों को सारस्वत और सत्य मान करके उन पर चलना चाहिए। परम पूज्य गुरुदेव ने सूत्र दिए हैं, समझदारी, ईमानदारी, ज़िम्मेदारी और बहादुरी। ये चार आधार परम पूज्य गुरुदेव ने कहा है, ये चार आधार ठीक त, इसी तरह से हैं जो पशु होते हैं, जिनके चार पैर होते हैं, ये जीवन के चार चरण हैं, जिन पर चल करके, जिनके सहारे मैं कहता हूँ, एक बैल के चार पैर होते हैं, अगर एक में कोई गड़बड़ हो जाए, वो तीन पैर का हो जाए, तो चार पैर से जितना चल पाता वो तीन पैर से नहीं चल पाएगा, नहीं चल पाएगा। इसलिए संयम, सदाचार, उदार और परमार्थ, ये चार नीतियों को अपना करके, चार नीतियों को अपना करके सत्य के निर्णय पर पहुंचा जाए। पुरातन मूल्य अब हल्के पड़ते चले जा रहे हैं। किसी जमाने में अहिंसा, सच्चाई, ब्रह्मचर्य और संतोष, उपासना, क्षमा, ये गुण जीवन के आधार माने जाते थे। उन्हें सारस्वत सत्य का नाम दिया जाता था, पर उन्हें उसी रूप में ग्रहण नहीं किया जा रहा है। विरक्त संतों की बात दूसरी है, पर उन्हें लोक व्यवहार में भले बुरे संबंधों से निपटना पड़ेगा। उनके लिए ये कहना कठिन है, उन मान्यताओं को उसी आधार पर क्रियान्वित किया जाए जो उनका आधार है। उदाहरण के लिए अहिंसा का अक्षरशः पालन नहीं हो सकता। जुए, खटमल, रोग, मच्छर ये पैदा जो होते हैं, कृमि कीट हैं, सर्प बिच्छू हैं, इनके साथ अहिंसा का निर्वाह कैसे किया जाए। उद्दंड आक्रामक आताताई भी यदि क्षमा की दुहाई देकर प्रताड़ना से बचना चाहते हैं तो उनका हौसला सौ गुना बढ़ता हुआ चला जाएगा। मुट्ठी भर आताताई सारे समाज पर आक्रमण करके उसे सिकंजे में कस लेते हैं, फिर भले आदमियों का जीवन दुर्लभ जीना हो जाएगा। इसलिए सरकारी गुप्तचर विभाग में काम करने वाले सैन्य संचालक अपनी स्थिति को हर स्थिति में प्रकट कर नहीं करते हैं, अपनी स्थिति को छुपा करके रखते हैं, उद्देश्यपूर्ण अपने जीवन को जीते हैं जिसके लिए उनको नियुक्त किया गया है। चोरों के पूछने पर यदि कोई संपदा को सच्चा होने का अपना वो दे, प्रमाण दे कि मैं सच्चा हूं और चोरों को सच्चाई बता दे, तो अपनी संपदा को लुटाएगा कि नहीं लुटाएगा? खुद अपनी संपत्ति को उनके सुपुर्द कर रहा है। उपरोक्त धर्म सिद्धांत ऐसे हैं जिनका प्रत्यक्ष और सर्वांगीण विरोध किया जाना चाहिए, तो साथ ही साथ इतने अपवाद अगर मगर जुड़ते हैं जो सार्वजनिक जीवन में सार्वजनिक कालीन नहीं ठहराए जा सकते। ऐसी दशा में बात घूम फिर करके एक ही चीज पर आती है और उसको कहते हैं विवेकशीलता। किस प्रकार किस सिद्धांत को किस समय मान करके उसको क्रियान्वित किया जाए, उसका निर्णय कर्म क्षेत्र में व्यक्ति को स्वयं लेना पड़ता है। अविच्छिन्न सत्य को ढूंढा जाए, परिस्थितियों के अनुसार अनेक रूप में प्रकट जो हो सकता है, परस्पर विरोधी भी हो सकते हैं। अहिंसा की व्यवस्था करनी पड़ती है, उसके लिए बुद्धि संगत जो व्यक्ति होगा दूसरों के साथ वो व्यवहार कभी नहीं करेगा जिसको वो अपने लिए पसंद नहीं करता। संतोष को भी पत्थर की लकीर की तरह नियमों से नहीं बांधा जा सकता। संपदा संग्रह जैसे प्रसंगों में दृष्टिकोण को अपना करके रखा जाना औसत स्तर के जीवन को जीने के लिए जो अधिक उपार्जन की अपेक्षा नहीं करते, यदि संतोष पत्थर की लकीर बन जाए तो लोकोपयोगी कार्यों में विस्तार नहीं हो सकेगा। अपनी मान्यता, शालीनता के वर्तमान स्तर पर संतोष कर लिया जाए तो उसे पर्याप्त मान करके अधिक विशिष्टता, अधिक परिपक्वता, वरिष्ठता, श्रेष्ठता की स्थिति को नहीं अपनाना जा सकेगा। इसलिए व्यक्ति को उतना ही नहीं कमाना चाहिए जितनी उसकी जरूरत है। भरपूर अपनी मेहनत करके ज्यादा से ज्यादा कमाना चाहिए और कम से कम में गुजारा करके बचे हुए को परमार्थ में लगा देना चाहिए। यही जीवन की वास्तविक सच्चाई है। इस आधार पर चल करके हम अपने जीवन को अच्छा बना सकते हैं। आज की बात को मैं यही विराम दे रहा हूं और यही बात मन में लगा करके, मान करके सुधार का, परिवर्तन का रास्ता आप अपना करके उस रास्ते पर चलेंगे। आज की बात संपन्न। ओम शांति ही शांति ही शांति।